दोस्तों जय महाकाली, आप सभी का स्वागत है हमारे चैनल पर। दोस्तों आज हम आपको shukar dant के विषय में संपूर्ण जानकारी देने वाले हैं। दोस्तों कई जगहों पर shukar dant को पहनना बहुत ही शुभ माना जाता है। कहा जाता है कि shukar dant पहनने से हर प्रकार की कठिनाइयां खत्म होती है, धन की वृद्धि होती है और जीवन में सुरक्षा मिलती है। दोस्तों ये कितना सत्य है? यदि आप लोग shukar dant धारण करना चाहते हैं या धारण करने वाले हैं या लेना चाहते हैं तो इस वीडियो को अंत तक देखिएगा। इसमें shukar dant के विषय में आपको संपूर्ण जानकारी बताई जाएगी, बताया जाएगा कि कैसा shukar dant आप लोगों को धारण करना चाहिए या कैसा shukar dant आप लोगों को धारण नहीं करना चाहिए। दोस्तों ये बात बिल्कुल सत्य है कि shukar dant आप लोगों को भारी नुकसान पहुंचा सकता है। अगर shukar dant की सिद्धि किसी भी प्रकार से तामसिक है या शमशान क्रियाओं के द्वारा इसको सिद्धि किया गया है तो ऐसा shukar dant बहुत ही घातक आप लोगों को सिद्ध हो सकता है। सावधान रहिएगा। shukar dant जहां से भी आप खरीदें या जहां से भी आप सिद्धि कराएं तो सबसे पहले पता करें कि किस विधि से shukar dant की सिद्धि की जा रही है, किस माध्यम से, किस तरह से shukar dant को प्राप्त किया गया है। दोस्तों कभी भी कोई भी वस्तु को तंत्र में प्रयोग करने से पहले इसकी जानकारी, इसकी शुद्धता बहुत ज़्यादा ज़रूरी है कि आप लोगों को ज्ञात हो। दोस्तों आजकल के समय में shukar dant कभी भी बहुत आसानी से नहीं मिलते हैं। जो लोग shukar dant आप लोगों को सिद्धि करके देते हैं वो हो सकता है कि जो शुकर पालन करने वाले होते हैं उनके दांत निकाल कर आप लोगों को दें, तो ऐसे दंत सबसे पहले वर्जित माने जाते हैं तंत्र में, वैदिक में या किसी भी अच्छे शास्त्र में। दोस्तों ऐसे जो दंत होते हैं जो कि शुकर पालन वाले दंतों का इस्तेमाल करते हैं, ऐसे shukar dant आपको कभी भी फायदा नहीं देंगे। ऐसे shukar dant आपको जीवन में भारी नुकसान पहुंचा सकते हैं और आपके घर की जो सात्विकता होती है ऐसी सात्विकता को भंग करते हैं, क्योंकि ऐसा shukar dant गलत होता है जो कि किसी शुकर को नुकसान पहुंचाकर प्राप्त किया गया है, उखाड़ा है या किसी भी शुकर को मारकर प्राप्त किया गया हो। दोस्तों आज के समय में ऐसे shukar dant बाजार में मिलते हैं या, या जहां से आप लोग लेते हैं वहां पर ऐसा shukar dant आप लोगों को दे सकते हैं जो शुकर पालन वाले होते हैं, जिनका प्रयोग केवल मीट के लिए किया जाता है। ऐसे शुकरों का जो दंत होता है ये काफ़ी घातक आप लोगों के लिए सिद्ध हो सकता है। दोस्तों दूसरा, shukar dant अगर सही माध्यम से प्राप्त भी किया है तो ऐसे जातक बहुत ही कम होते हैं, ऐसे साधक बहुत कम होते हैं जो बारह दंत की सिद्धि जानते हैं। दोस्तों, बारह दंत की जो सिद्धि होती है यह सात दिवस की सिद्धि होती है, जिसमें भगवान विष्णु की बारह अवतार की सात दिवस की सिद्धि विधिवत पूर्ण करके किसी एक अच्छे shukar dant को सिद्ध किया जाता है। ऐसा दंत असली shukar dant कहलाता है। ऐसा दंत आप लोगों के जीवन में सौभाग्यकारी माना जाएगा। ऐसा दंत आप लोगों के हर कष्ट हरेगा, धन और धान्य से आपका घर भरेगा। दोस्तों, कैसे दंतों को प्राप्त करके shukar dant को सिद्धि किया जाता है और तंत्र में प्रयोग किया जाता है, आप सुन लीजिए, मैं आप लोगों को बताता हूँ। दोस्तों, जंगल में भ्रमण करने वाले जो जंगली शुकर होते हैं, ऐसे शुकर को बारह कहा जाता है, जिनको जंगली शुकर के नाम से भी जाना जाता है। जब जंगली शुकरों की आयु पूर्ण हो जाती है और कुदरती रूप से इनकी मृत्यु होती है और जंगलों में ये पड़े हुए मिलते हैं, मतलब जो शुकर की मृत्यु अगर कुदरती होती है, ऐसे शुकर से प्राप्त किया गया दंत, मतलब सात्विकता से प्राप्त किया गया दंत ही असली shukar dant कहलाता है। ऐसे दंतों में ही भगवान का वास होता है और ऐसे दंतों को शुद्धिकरण करके, सिद्धिकरण करके आ, पूजा पाठ में, तंत्र मंत्र में प्रयोग किया जाता है। ऐसे दंत के ऊपर ही असली varaha sadhna या वाराह क्रिया की जाती है। दोस्तों, शुकर को कभी भी मारकर, किसी भी प्रकार से नुकसान पहुंचाकर यदि आप लोग ऐसा दंत प्राप्त करेंगे तो ऐसा दंत आपके घर को खराब कर सकता है, घर की सात्विकता को भंग कर सकता है, घर में जो देवी देवता होते हैं इनको नाराज कर सकता है। ऐसे shukar dant को गलत तरीके से आ, लिए गए shukar dant को प्रयोग करने से आपका जीवन काफी कष्टकारी हो सकता है। दोस्तों, shukar dant बहुत ही शुद्ध और पवित्र माना जाता है। ऐसे दंत बहुत ही कम लोग जानते हैं। आपने बड़े-बड़े ऋषि मुनि, तांत्रिक, अघोरियों के गले में ऐसा दंत देखा होगा जो कि असली shukar dant होता है। जो लोग बारह की साधना करना जानते हैं उन लोगों को पता है कि ये दंत कितना पवित्र होता है और इस दंत को सिद्धि करने के लिए कितनी पवित्रता का ध्यान रखना पड़ता है। दोस्तों, varaha dant मतलब shukar dant बहुत ही गर्म होता है। ऐसे दंत होता है जिसमें बहुत सारी शक्तियां होती हैं। इन शक्तियों को अनुकूल बनाने के लिए इसको शुद्ध 15 ग्राम चांदी में बनाया जाता है और ऐसे शुकर को हमेशा एनर्जेटिक रखने के लिए, शक्तिशाली बनाए रखने के लिए इसमें कम से कम एक कैरेट का माणिक लगाया जाता है। दोस्तों, माणिक पत्थर का प्रयोग तंत्र में बहुत सारी जगहों पे किया जाता है। पुराने समय में राजा महाराजा, देवी देवताएं के आपने मुकुट पर ऐसा माणिक जड़ा हुआ देखा होगा जो कि हर कहीं आप लोगों को देखने मिल सकता है, किसी भी मानचित्र में या चित्र में।
दोस्तों, माणिक किसी भी वस्तु की शक्ति को बनाए रखने का कार्य करता है। माणिक जिस वस्तु में लग जाता है उस वस्तु की शक्ति कभी भी खत्म नहीं होती है। इसलिए shukar dant को शुद्ध चांदी में 15 ग्राम की मात्रा में लेकर बनाया जाता है और उसमें एक असली माणिक कम से कम एक कैरेट का लगाया जाता है। तब जाके shukar dant बहुत ही ज़्यादा एनर्जेटिक होता है, शक्तिशाली होता है और जीवन भर आप लोगों को अच्छे लाभ देने का कार्य करता है। दोस्तों, shukar dant अच्छी तरह से प्राप्त किया हुआ होना चाहिए। ध्यान रखिएगा कि जो जंगल में भ्रमण करने वाले आदिवासी होते हैं या ऐसे लोग होते हैं जो तंत्र के बारे में जानते हैं, जिन पर आप लोग भरोसा करते हैं, इसी जगह से ही आप लोगों को shukar dant प्राप्त करना चाहिए। बहुत सारे लोग shukar dant की बिक्री करते हैं, बेचते हैं, लेकिन ये गलत है। ये ऐसे शुकर का आप लोगों को दंत दे सकते हैं जो शुकर मीट खाने का काम करता है, ऐसे शुकर जो कि शुकर पालन का कार्य करते हैं और ऐसे व्यक्ति जो शुकर का मीट खाते हैं उस उस शुकर में इस्तेमाल करने वाले दंत को आप लोग ये आप लोगों को ये दे सकते हैं। तो ध्यान रखिएगा, ऐसा दंत कभी भी shukar dant, बारह दंत या varaha sadhna से सिद्ध नहीं होता है। ऐसा दंत तामसिक होता है जो कि काले जादू, भूत पिशाचनी, डाकिनी या किसी भी काली विद्या से संपर्क करने के लिए कार्य करता है। बारह दंत बहुत ही शक्तिशाली होता है, पवित्र होता है, सौम्य होता है। बारह दंत में इतनी शक्तियां होती हैं कि अगर बारह दंत सिद्धि करा हुआ आप लोग पहन लेते हैं तो जीवन भर आपकी सुरक्षा होती है, जीवन भर आपको कभी भी धन की कमी नहीं रहती है। पूरे जीवन आप यश, वैभव, मान और सम्मान के साथ व्यतीत करते हैं। ऐसा दंत बारह दंत कहलाता है और ऐसे सही दंत का ही जीवन में अच्छा लाभ मिलता है। दोस्तों, बारह दंत की सिद्धि आप हम लोगों से करवा सकते हैं। जो व्यक्ति बारह दंत यानी shukar dant नहीं पहन सकता है, दोस्तों shukar dant कभी भी साधारण व्यक्ति को कभी नहीं पहनना चाहिए। ये उन लोगों के लिए होता है जो व्यक्ति खुद तांत्रिक होते हैं या तांत्रिकी साधनाएं करते हैं, किसी भी तरह की विद्या या किसी भी प्रकार से तंत्र का प्रयोग अपने जीवन में करते हैं, ऐसे व्यक्ति को shukar dant धारण करना चाहिए। कभी भी साधारण व्यक्ति को, जो व्यक्तिगत व्यक्ति होते हैं, जिनका परिवार होता है, जो व्यक्ति अपनी रोजमर्रा की जीवन में व्यस्त रहते हैं और shukar dant धारण करेंगे तो ये बिल्कुल अनियमित होता है। ऐसा shukar dant आप लोगों को नुकसान पहुंचा सकता है, चाहे असली बारह साधना से सिद्ध किया गया shukar dant हो या तामसिक विद्या से सिद्धि किया गया shukar dant हो। ऐसा shukar dant बहुत ही घातक आप लोगों के लिए हो सकता है। दोस्तों, shukar dant की जगह पर बारह साधना से सिद्धि किए गए कई प्राचीन ताबीज आते हैं, जिसमें असली बारह दंत की सिद्धियां की जाती हैं। ऐसे ताबीज को आप लोगों को ग्रहण करना चाहिए और प्राप्त करना चाहिए। shukar dant के स्थान पर ऐसे कवच ताबीज जीवन में हर वही कार्य करते हैं जो कि एक बारह दंत असली साधना से सिद्ध किया गया shukar dant आपके जीवन में कार्य करता है।
दोस्तों, shukar dant के स्थान पे आप लोग ऐसे कवच पहन सकते हैं जो कि संपूर्ण बारह साधना की सिद्धि से गुणवत्त हो और ऐसा कवच जो कि आपका जीवन और भाग्य बदलने का कार्य करें। दोस्तों, बारह साधना में, बारह विद्या में, बारह शास्त्र में बताया गया है ऐसे तावीज और कवचों के बारे में जो कि संपूर्ण बारह विद्या का एक ही शक्तिशाली रूप होता है, जो कि आपके जीवन में shukar dant से भी ज़्यादा आप लोगों को लाभ पहुंचा सकता है। दोस्तों, ऐसे कवचों की सिद्धि हमारे यहाँ होती है जो कि संपूर्ण प्राचीन विधि यानी वारा विधि से सिद्धिकरण करके आप लोगों को दिया जाएगा, जो कि शत प्रतिशत कार्य करता है और जो कि shukar dant से भी कई लाख गुना ज़्यादा तेजी से और तीव्रता से कार्य करता है। ऐसे बारह कवच काफ़ी पवित्र होते हैं जो कि कभी भी घर में किसी भी प्रकार की शक्ति को भंग नहीं करते हैं, कभी भी घर में पवित्रता को भंग नहीं करते हैं। varaha avtar सबसे पवित्र अवतार माना जाता है। देवी लक्ष्मी तक बारह अवतार के कंधे पर बैठकर, मतलब भगवान विष्णु के कंधे पर बैठकर भ्रमण उन्होंने पूरे लोक का किया था। ऐसे यंत्र, ऐसी आ, कवच काफ़ी गोपनीय होते हैं और ऐसे कवच काफ़ी गोपनीय सिद्धि से सिद्धि करके बनाए जाते हैं। दोस्तों, एक बार अपने जीवन में इन कवचों को इस्तेमाल करके देखिए, ऐसे तावीज को इस्तेमाल करके देखिए जो असली बारह के रूप हैं, आप लोगों का जीवन बदलने लगेगा। आप लोग shukar dant को भूल जाएंगे। इतनी शक्तिशाली, इतने अच्छे, इतने सात्विक इसके प्रभाव होते हैं कि आप लोगों के जीवन में आपको साफ-साफ इसके फायदे दिखेंगे। दोस्तों, ऐसे कवच आप हम लोगों से प्राप्त कर सकते हैं जो कि सही और शुद्ध असली बारह साधना के साथ सिद्धि करके आप लोगों को दिए जाएंगे। दोस्तों, जय महाकाली। आज्ञा दीजिए।